सब्सक्राइब कीजिए Dhyeya IAS चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा Dhyeya IAS टीम की ओर से आपका स्वागत करता हूं ध्येय यूट्यूब चैनल पर। स्टूडेंट, हम बात करेंगे अपने डेली करंट अफेयर्स के प्रोग्राम पर, जैसा कि हम प्रतिदिन करते आए हैं। इसमें हम कवर करने का प्रयास करते हैं हिंदी के न्यूज़पेपर के साथ साथ इंग्लिश न्यूज़पेपर की उन प्रमुख खबरों को जो आपकी परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। स्टूडेंट, आज हम दो खबरों पर बात करेंगे। एक खबर जो काफ़ी संवेदनशील है, काफ़ी दिन से न्यूज़ में बनी हुई है, और वह है बच्चों की मृत्यु। अस्पताल में बच्चों की मृत्यु हो रही है और यह मृत्यु भारतीय समाज में एक प्रश्न चिन्ह खड़ा कर रही है कि अभी तक हमने बच्चों को देखभाल के लिए जो संरचनाएं बनाई, जो व्यवस्थाएं की हैं, वह कैसे फेल हो रहे हैं। क्योंकि यह सिर्फ राजस्थान और गुजरात की बात नहीं है, आप यूपी बिहार में ऐसी खबरें सुनते आए हैं। कुल मिलाकर अगर पूरे भारत में देखें तो वहाँ पर जो है कि पूरे जो है कि जो शिशु होते हैं, एक वर्ष से कम आयु के जो बच्चे हैं, उनकी जो डेथ रेट है वो काफ़ी ज़्यादा है। इस पर हम बात करेंगे और देखेंगे सरकार ने अभी तक इसको रोकने के लिए कहां कहां पर कौन से कदम उठाए हैं, लेकिन अभी हमें रिजल्ट क्या-क्या हासिल हुआ है, इसके प्रमुख हम डेटा पर बात करेंगे। वहीं जो हमारी दूसरी खबर होगी वह होगी टेररिज्म के एक टाइप्स, जिसका नाम है लोन वॉल्फ टेररिस्ट अटैक। देखेंगे कि ये लोन वॉल्फ टेररिस्ट अटैक क्या होता है और यह कैसे इस समय बढ़ता चला जा रहा है। यह जो है कि काफ़ी एक नया शब्द है, इसलिए काफ़ी आपके लिए इम्पोर्टेंट भी है। तो साथ ही साथ यह जो वैश्विक रूप में घटनाक्रम जो चेंजेस आ रहे हैं घटनाक्रम में, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पोर्टेंट है। इसलिए स्टूडेंट, हम इन दो खबरों पर स्पेशली जो है कि बात करेंगे और थोड़ा सा गहराई के साथ बात करेंगे, जिससे कभी भी कुछ भी लिखने के लिए आए तो आप जो है कि उसमें कंफर्ट फील करें। आइए स्टूडेंट, हम एक एक करके जो है कि खबरों को विश्लेषित करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम अस्पताल में बच्चों की मृत्यु। आपको पता है कि जैसे अगर हम वैश्विक तुलना करें, हम देखें कि कहाँ पर बच्चों का केयर कितने अच्छे तरीके से आता है, तो कभी भी आप भारत का नाम शीर्ष देशों में नहीं देखेंगे। उसमें शीर्ष देश कौन से दिखाई देंगे? यूरोपीय यूनियन दिखाई देगा, यू आपका जो है कि यूके दिखाई देगा, कनाडा दिखाई देगा, यूएसए दिखाई देगा। अर्थात जो विकसित देश हैं वह देश क्या होंगे आपको दिखाई देंगे। दरअसल है क्या, एक तो वहाँ पे जनसंख्या कम है, तो साथ ही साथ वहाँ पर मेडिकल फैसिलिटी ज़्यादा अच्छी। वहीं भारत जैसे देश में जहाँ पर जनसंख्या बहुत ज़्यादा है और मेडिकल फैसिलिटी कम है, वहाँ पर इस जो है कि कुप्रबंधन का, मैंने शब्द यूज किया कुप्रबंधन का शिकार हो जाते हैं बच्चे, और उस इन बच्चों में वह बच्चे होते हैं जिन्होंने अपने जीवन के अभी एक साल भी पूरे नहीं किए। क्योंकि जो बच्चे होते हैं वो काफ़ी सेंसिटिव होते हैं। आप देखिए, आपके घर में ही कोई बच्चा होता होगा, तो आप उसको कितने केयरफुल तरीके से आप उसको प्रोटेक्ट करने का प्रयास करते होंगे। उसको जो है एक्सट्रीमली ठंडी से बचाना है, गर्मी से बचाना है, उसको पानी कौन सा देना है कौन सा नहीं देना है, कितने कपड़े पहनाने, कितने प्रकार के जो है कि आप सुरक्षा के उसके उपाय करते हैं। ठीक इसी तरह से जब वह बच्चे बीमार हो जाते हैं और जब वह अस्पताल में पहुँचते हैं तो आज के समय में एक ऐसा डर बैठ गया है लोगों के अंदर, जो कि इस रिपोर्ट में से जाहिर होता है कि वह यह है कि अगर बच्चा अस्पताल में पहुँच गया है और ख़ासकर अगर वह अस्पताल सरकारी है तो उसके लौटने की जो है कि उम्मीद फैमिली छोड़ने लगी है। ये कंडीशन काफ़ी डरावनी है और ख़ासकर उस समाज के लिए जहाँ पे बच्चों को जो कि भगवान का रूप माना जाता है और उनकी संवेदनशीलता हमारी जो है कि काफ़ी ज़्यादा, बावजूद ये घटनाएं हो रही हैं तो इसी पर यह जो हम खबर कर रहे हैं। आज स्टूडेंट हम बात करते हैं, आपने कुछ समय पहले गोरखपुर उत्तर प्रदेश का नाम सुना था और वहाँ पर जो है कि कई बच्चों की ऑक्सीजन के अभाव में मृत्यु हुई थी। आपने बिहार के मुजफ्फरपुर के नाम सुना था। जो वर्तमान अभी ये जो खबर है वह है गुजरात और राजस्थान से संबंधित ये घटनाएं हो रही हैं। कोटा में एक स्टूडेंट एक अस्पताल है जेके लोन मातृ एवं शिशु चिकित्सालय जो कि कोटा में है, एक सरकारी अस्पताल है जहां पर देखिए इसका नाम ही है मातृ एवं शिशु चिकित्सालय, अर्थात जहां पर स्पेशल जो है कि इस फैसिलिटी है माताओं के लिए और बच्चों के लिए। वहां पर पिछले एक माह में 112 नवजात शिशुओं की क्या हो गई है, मृत्यु हो गई है। यह तो वह खबर थी जो आपके सामने आप तक आई, लेकिन इसके अलावा बियॉन्ड भी छोटे-छोटी जो है कि संख्या में कई बच्चों की मौत हुई। अगर हम जो है कि अभी मैं आपको डेटा दूंगा तो आपको पता चलेगा ये संख्या हजारों में नहीं है, ये संख्या लाखों में। आइए पहले एक एक चीज करके हम समझते हैं। तो कुल मिलाकर ये जो खबर अभी जो चर्चा में बनी हुई है वो पिछले एक माह में क्या हुआ है, लगभग 112 नवजात शिशुओं की वहाँ पे क्या हो चुकी है, मृत्यु हो चुकी है। अगर हम इसको और स्पेसिफाई करें तो लगभग एक हफ्ते में ही घटनाएं जो है कि ज़्यादा जो है कि कंडीशन इनकी खराब हुई है। एक हफ्ते में जो संख्या बढ़ी है वह पहले की संख्या जो पिछले एक माह का समय था उस पर भारी पड़ गई है। हुआ क्या है, कुछ क्लाइमेटिक चेंज भी हुए हैं, तो कुछ जो है कि जो सरकारी अस्पतालों में जो आपकी शिकायत रहती उसके भी ये बच्चे शिकार हुए। सरकारी अस्पताल में आप जाते हैं तो आपको क्या रहता है कि वहाँ डॉक्टर जो है कि अवेलेबल नहीं है, फैसिलिटी वहाँ पे नहीं है, मेडिसिन वहाँ पर नहीं है और वहाँ पर ठीक तरीके से केयर भी नहीं किया जाता। जैसे आपकी फैमिली में अगर कोई बीमार हो जाता है तो आप जो है कि उसको सरकारी अस्पताल में तब तक नहीं ले जाना चाहते जब तक कि आपके पास और भी विकल्प खत्म ना होगा। कुल मिलाकर यहाँ पे क्या हुई, 112 बच्चों की मौत हुई। इस अस्पताल का निर्माण 1973 में जेके इंडस्ट्री, चूंकि इसका नाम जैसे मैंने बताया जेके लोन मातृ शिशु चिकित्सालय, उन जेके इंडस्ट्री के द्वारा कराया गया था। एक तरह से उन्होंने चैरिटी की थी और उसके माध्यम से कराकर, तो इसीलिए जब अस्पताल का नाम देखेंगे तो आपको ये दिखाई देगा।
यह जो अब कोटा है, कोटा को थोड़ा सा उसका अगर आप उसकी लोकेशन देखिए, मैप खोलिए, उसकी लोकेशन देखिए, एक मंडलीय हेड है। मंडल हेड का मतलब होता है कि जैसे एक राज्य है, राज्य में कुछ मंडलों को डिवाइड किया जाता है, तो उसमें एक प्रमुख, अ, जो शहर होता है ये मंडल। इसके कारण क्या है, कोटा की जनसंख्या तो इस अस्पताल पर निर्भर है ही, साथ ही साथ आसपास के जिलों के लोग भी यहाँ क्या होते हैं, इलाज कराने के लिए आते हैं। कुल मिलाकर यहाँ पर इसकी वजह से क्या होता है, यहाँ पर पेशेंट की संख्या भी ज़्यादा। जब पेशेंट की संख्या ज़्यादा है तो क्या होना चाहिए, उसके लिए सुविधाएं भी ज़्यादा होनी चाहिए। लेकिन यहाँ पर जो घटना हुई है वह सिर्फ सुविधाओं के अभाव के कारण नहीं है, कुछ और भी कारण। अब क्या होता है, देखिए, अ, हमारे यहाँ अगर हम देखें भारत में, अगर हम बच्चों को लेकर खासकर बात करें कि बच्चों के लिए जो हमने व्यवस्था की है उसमें क्या-क्या व्यवस्था की है, और यही टॉपिक आपकी इस लाइन से जुड़ेगा, ये बिल्कुल भी अलग नहीं जा रहा। हुआ क्या है कि हमारे पास आपको पता है कम्युनिटी हेल्थ, अ, सेंटर्स होते हैं, जिनको सी एच एस के नाम से आप जानते हैं। तो ये जो कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स होते हैं इनके अंदर भी न्यू बॉर्न जो स्टेबलाइजेशन यूनिट्स होता है, अर्थात जो बच्चे होते हैं बच्चों के स्पेशली देखभाल के लिए क्या होते हैं, यूनिट्स बने होते हैं शिशुओं के लिए। एक तो यह संरचना काम करती है और दूसरा होता है डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल। और एक कोटा का ये कौन सा हॉस्पिटल है, ये भी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है। कोस-, अ, किसी भी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में एक स्पेशल व्यवस्था होती है, special new born care unit, इसको जो है कि एस एन सी ओ के नाम से जानते हैं। और हर जो है कि क्या होता है, ये जिले में के अस्पताल में व्यवस्था होती है। इसमें क्या करते हैं, स्पेशल जो है कि ट्रीटमेंट की व्यवस्थाएं होती हैं, किसके लिए, न्यू बॉर्न जो बच्चा अभी दुनिया में आया, क्योंकि उसके लिए अलग प्रकार की सिंपल वार्ड में, जनरल वार्ड में उसको नहीं रख सकते, उसको इन्फेक्शन का खतरा है, उसको जो है कि, अ, ठंड से बचाना है, उसको गर्मी की वजह से बचाना है, उसका इम्यूनिटी सिस्टम बहुत मजबूत नहीं हुआ है, उसको जो है कि माता का दूध पिलाना है, कई प्रकार की ऐसी कंडीशन होती है कि उसको अभी सर्वाइव करने में काफ़ी दिक्कत होती है, इसलिए उसको सिंपल वार्ड में उसको नहीं रखा जा सकता, इसलिए स्पेशल यूनिट की व्यवस्था की गई है। अब एक बात बताइए कि ये जो स्पेशल यूनिट्स है, अगर यह किसी भी जिले का, जैसा हम कोटा का एग्जांपल ले रहे हैं, जब यह स्पेशल यूनिट्स क्या हो, टूटा फूटा हो, यहाँ पे कांच की खिड़कियां ना हो, इसके स्पेशल जो, अ, जो है कि इक्विपमेंट्स होते हैं, जैसे आपने देखा होगा आईसीयू में जो है कि अलग पूरा जो है कि फैसिलिटी होती है, ठीक इसी तरह के अगर बच्चों को जो स्पेशल इक्विपमेंट चाहिए वह खराब हो, उसके साथ साथ नर्सों का अभाव हो, अर्थात वहाँ पर जो लोग हैं, जो काम करने वाले लोगों की संख्या वो भी पर्याप्त ना हो, तो क्या होगा, यह जो बच्चे काफ़ी संवेदनशील हैं, यह संवेदनशीलता बढ़ जाएगी और यह जो है कि एक दुखद घटना के रूप में हमारे सामने आएगी। कुल मिलाकर हमारे यहाँ दो प्रकार की संरचनाएं देखने को मिलती हैं और जो मुख्य जिम्मेदारी होती है वो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल की होती है। अब ये डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कितने अच्छे से काम करते हैं इसी पर निर्भर करता है। जैसा कि मैंने बताया आपको कि हर हॉस्पिटल में क्या होता है, स्पेशल न्यू बॉर्न जो है कि केयर सेंटर्स यूनिट्स होते हैं। तो इसमें क्या होती है, जैसा कि मैंने बताया कि इसमें आईसीयू जैसी सुविधाएं होती हैं।
अभी तक हमारी जो पॉलिसी है कि अगर 3000 बच्चों का जन्म हो रहा है, ध्यान दीजिए, अगर 3000 बच्चों का जन्म हो रहा है तो 12 ऐसी यूनिट्स को क्या किया होनी चाहिए। अगर हम प्रति हजार करें तो आप समझ सकते हैं कि कितना, लगभग 250 बच्चे पर क्या होना चाहिए, ये जो है कि यूनिट्स होना चाहिए। यहाँ पे यूनिट्स का मतलब ये नहीं है कि पूरा कंपार्टमेंट होना चाहिए। यूनिट्स का मतलब है जैसे आप कहते हैं कि किसी को आईसीयू में रखा गया, तो आईसीयू का रखा गया मतलब क्या है, एक स्पेशल बेड है, उस पर उसके लिए सभी फैसिलिटी है। ठीक इसी तरह की स्पेशल फैसिलिटी के हर हमें लगभग जो है कि क्या है 1000 पर जो है कि 4 जो है कि यूनिट्स बनाने की व्यवस्था होती है कि जैसे जैसे बच्चे हैं, जितने बच्चे हैं उनके लिए क्या करें, हम एक यूनिट्स ऐसा बना करके प्रत्येक 250 बच्चे पर। अब क्या होगा, अगर ये बच्चों की संख्या ज़्यादा हो और इस यूनिट की मात्रा ना बढ़ाई जाए, इसकी संख्या ना बढ़ाई जाए, तो क्या होगा, कहीं ना कहीं चुनौतियां बढ़ जाएंगी। 25 दिसंबर को यह खबर स्टूडेंट सबसे पहले सामने आई थी और उसमें जो रिपोर्टिंग की गई थी उसमें कहा गया कि सिर्फ 10 बच्चों की मौत हुई है। उसके बाद आनन फानन में क्या किया गया, जो वहां के मुख्यमंत्री हैं उन्होंने तुरंत एक कमेटी गठित कर दी। जितनी तेजी से एक कमेटी गठित की गई उतनी ही जो है कि आनन फानन में जो कमेटी थी उसने अपनी रिपोर्ट भी दी। उसने रिपोर्ट में यह कह दिया कि डॉक्टर्स और अस्पताल को क्लीन चिट दिया गया है, अर्थात उनकी तरफ से कोई लापरवाही नहीं बरती है। कारण बताया गया कि जो क्लाइमेटिक चेंज हुआ है, यहाँ पर क्लाइमेटिक चेंज का मतलब जलवायु परिवर्तन से नहीं है, यहाँ पर मतलब है कि वहाँ पर जो मौसम अचानक जो है कि 25 दिसंबर के आसपास जो ठंडी अचानक जो है कि चेंज हुई है, अचानक ठंडी बढ़ी है उसकी वजह से, और साथ ही साथ जो बच्चे यहाँ पर भेजे गए थे वह किसी न किसी अस्पताल से रेफर किए गए थे, अर्थात उन बच्चों की तबीयत पहले से बहुत ज़्यादा खराब थी, इसलिए जब वो बच्चे यहाँ अस्पताल में पहुँचे तो यहाँ पे जो डॉक्टर और अस्पताल था उसने अपने तरफ से भरसक प्रयास किया, लेकिन जो है कि क्या हुआ, बच्चों की मौत हो गई। यह मैं नहीं कह रहा हूं, यह कौन कह रहा है, ये जो कमेटी गठित की गई थी। हालांकि तथ्य कुछ और भी इसके साथ हैं। कारण यह जैसे कि मैंने बताया कि दूसरे अस्पतालों से आए थे। बाहर की सूचनाएं से जो अब कमेटियों के माध्यम से और जो है कि लोगों ने जब जांच पड़ताल की तो पता चल रहा कि अस्पताल के प्रबंधन में, में तालमेल का क्या था, अभाव था। जो वहाँ का हेड ऑफ डिपार्टमेंट है और जो सुप्रिटेंडेंट है, इनके बीच लंबे समय से तनातनी चल रही। आप खुद सोचिए कि आप दो लोग हैं, आप दो लोगों को क्या करना है, किसी अस्पताल को चलाना है। आप किसी दूसरे वाले से कहते हैं कि आपको एक काम कर देना चाहिए, वह नहीं सुनता, और वह आपसे कहता है कि आपको यह काम करना चाहिए, आप नहीं सुनते हैं। एक चीज ध्यान दीजिएगा, हमारे लिए अस्पताल क्या है, एक ऐसा स्थान है जहां पर हम वो उम्मीद करते हैं कि डॉक्टर भगवान हो, लेकिन उसके लिए एक पेशा बन चुका है, वह उतनी उसके अंदर संवेदनशीलता नहीं है। तो कुल मिलाकर यहां पर एक जो कारण पता चला है वह यह पता चला है कि यहाँ पे जो हेड ऑफ डिपार्टमेंट और सुप्रिटेंडेंट थे, इनमें जो है कि तालमेल का काफी अभाव था और यह इनमें तनातनी चल रही थी। इसके वजह से मैनेजमेंट क्या हुआ, खराब हुआ, और इस मैनेजमेंट ने क्या किया, कई बच्चों को जो है कि हमेशा के लिए सुला दिया। इसी के साथ साथ जो यहाँ के इक्विपमेंट थे वह काम नहीं कर रहे थे। इक्विपमेंट मतलब जो उनके बच्चों के लिए, जैसे मैंने कहा कि इस जो डिस्ट्रिक्ट, अ, जो अस्पताल होते हैं उनमें स्पेशल इक्विपमेंट्स होते हैं बच्चों के देखभाल के लिए, वह सही से काम ही नहीं कर रहे थे। ऑक्सीजन लाइन का भी अभाव था। यहाँ देखिए ऑक्सीजन सिलेंडर की बात नहीं हो रही, ऑक्सीजन लाइन का मतलब है कि देखिए सिलेंडर क्या होता है, काफ़ी जैसे वो रखा रहता है तो उसमें जंग लगती है, कई प्रकार के इन्फेक्शन होने का खतरा होता है। तो अभी जो सरकार की, अ, पॉलिसी होती है उसमें क्या होता है कि ऑक्सीजन को पाइपलाइन के माध्यम से बच्चों तक पहुंचाया जाए, ना कि सिलेंडर भर भर के। जैसा गोरखपुर में हुआ यहाँ पे वैसा नहीं है, ध्यान दीजिएगा दोनों अलग अलग है। यहाँ पे क्या है, ऑक्सीजन लाइन का मतलब है कि वहां पर पाइप बिछाई जाती है और जो कि हर बेड में जहां तकिया रखा रहता है वहां तक वो पाइप आती है जिससे बच्चों को सप्लाई किया जाए। यह यहाँ पर नहीं मिला तो कुल मिलाकर अब उनके पास विकल्प क्या है, सिलेंडर रखे, और सिलेंडर से क्या होता है, इंफेक्शन होने का खतरा रहता है। आगे और देखें तो यहाँ पे जो नर्सिंग स्टाफ है इसमें भी 30% तक संख्या कम है। अर्थात अगर मान लीजिए स-, जो है कि कहीं पर 10 लोग होने हैं तो वहां पर सिर्फ 7 लोग हैं, तो ये जो 7 लोग हैं, जो 3 की संख्या कम है, पहले ही हमारे यहाँ पर क्या होता है, रिक्वायरमेंट कम होता है, लोगों की संख्या कम रखी जाती है, और वहीं पर ये 3 लोग नहीं और 7 ही लोग जो अगर सर्विस दे रहे हों और अचानक जो है कि बच्चों की संख्या क्या हो जाए, बढ़ जाए, तो इन पर भी दबाव आता है। कुल मिलाकर पर्याप्त स्टाफ भी नहीं था। स्टाफ ने सिर्फ जो है कि संख्या इनकी कम नहीं थी, इन्होंने लापरवाही भी की और यह परिवार ने क्या किया, आरोप लगाए। आरोप इस प्रकार के समय, अ, जो है कि लगाए गए हैं कि यहाँ के जो स्टाफ है उसने संवेदनहीनता तक दिखाई। उन्होंने कई लोगों ने कहा कि एक एक, एक ब-, अ, चारपाई पर, एक बेड पर चार चार बच्चों को लिटाया गया, वहां पर ठीक से बच्चों को लेटने की और करवट लेने की तक की जगह नहीं थी। आप समझ सकते हैं यह कितनी खराब कंडीशन रही होगी। कुल मिलाकर यह जो कि घटना थी काफ़ी ज़्यादा थी और उसके साथ साथ बहुत जो ज़्यादा ठंड वाला इन्होंने लॉजिक दिया वो भी क्या है अपनी जगह पे है कि ल-, ठंड भी अचानक बढ़ी थी। लेकिन एक चीज़ समझिए कि हम मान लें एक कमरे में हैं, उस कमरे को जो अगर हमने प्रोटेक्ट करने के सभी प्रयास पहले से कर रखे हैं तो ठंड कितनी भी ज़्यादा होगी उससे हम क्या कर बचे, क्योंकि हम ये तो नहीं मान के चल सकते कि ठंड नहीं बढ़ेगी। ठंड पड़ना कोई आकस्मिक घटना नहीं है, ठंड तो हमेशा जो कि ठंड के मौसम में पड़ती, तो यह लॉजिक कोई बहुत ज़्यादा मतलब ऐसा नहीं, इफेक्टिव नहीं है। हाँ ये जरूर है कि अब ये ठंड जो है थोड़ा सा ज़्यादा पड़ी और उस ज़्यादा पड़ने के में उसमें क्या हुआ कि इन्होंने जो अपनी खिड़कियां लगा रखी, जो उन्होंने व्यवस्था कर रखी थी वो सही से नहीं काम कर रही थी, तो अपने आप ठंड का प्रभाव क्या बढ़ जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा और कमरे जो है कि उतनी गर्म नहीं रह पाए, जिसकी वजह से बच्चों की क्या हुई, डेथ हुई। तो कहीं ना कहीं उसमें भी अगर हम देखें ठंड वाले लॉजिक में भी तो क्या होगा, हमें वहां का मैनेजमेंट रिस्पॉन्स पर दिखाई देगा।
अब तो देखिए ये तो आपको अब गुस्सा भी आ रहा होगा कि कितना जो है कि बेकार इन्होंने मैनेजमेंट किया, लेकिन इसी अस्पताल में स्टूडेंट अगर हम देखें तो इस अस्पताल में 2014 से लेकर 2019 के बीच प्रत्येक माह में, ध्यान दीजिए ये साल का प्रत्येक माह में लगभग 100 बच्चों की मृत्यु होती आई है। अर्थात यह ऐसा नहीं है कि पहली बार ऐसा हो रहा है, यह होती आई। अगर ये घटना होती आई है तो सोचिए कि अगर यह जानकारी राज्य सरकारों को है, जिला जो कि प्रशासन को है, फिर भी नहीं रुक रही है। अर्थात इस तरह से अगर हम देखें तो 2014 में यहाँ पर ग्यारह सौ अंठानवे, दो हज़ार पंद्रह में बारह सौ साठ, दो हज़ार सोलह में ग्यारह सौ तिरानवे और 2017 में एक हज़ार सैंतीस, दो हज़ार अट्ठारह में एक हज़ार पाँच और 2019 में जो ये कह रही है कि वहाँ पे वर्तमान जो राज्य सरकार उसने कहा कि हमने तो इनमें क्या हुआ, ये जो डेथ हो रही थी इसको रोकने का प्रयास किया है, यह हमारे कार्यकाल की बात नहीं। लेकिन फिर वही हम पॉलिटिक्स को थोड़ा सा अलग करें और किसी राजनीतिक दल को ना सोचें तो सोचिए यह जो बच्चे हैं यह क्या है, नौ सौ तिरसठ वह बच्चे हैं जिन्होंने दुनिया भी नहीं देखी। कुल मिलाकर अगर यहाँ के जो मुख्यमंत्री थे उन्होंने यह दिया, अपना ट्वीट किया और ट्वीट के माध्यम से जानकारी दी कि यहाँ पे बच्चों की मृत्यु होती आई है, लेकिन यह पहली बार घटना नहीं हो रही। और इसको कुछ लोगों ने क्या किया, संवेदनहीनता का बताया कि कहा कि ये संवेदनहीन जो है कि बयान है और होना भी चाहिए। उनके लॉजिक सही हो सकते हैं कि नौ पहले की तुलना में संख्या में कमी आई है, लेकिन हमारे लिए क्या होता है, एक एक बच्चा हमारे लिए महत्वपूर्ण है। मैंने आपको एक कुछ समय पहले जो है कि अमेरिका का एग्जाम्पल दिया था। मैंने कहा था कि अमेरिका में जो व्यक्ति है वो कहता है, बहुत प्राउडली कहता है कि वी आर अमेरिकन. उसको यह पता है कि उसको बचाने के लिए सरकारें किसी भी हद तक कुछ भी कर सकती हैं। जैसे मैंने कि आपको बताया सुलेमानी की मौत का, जब मैंने आपको बैकग्राउंड बताया तो उसमें जो कॉन्ट्रैक्टर था, यूएस कॉन्ट्रैक्टर, उसकी मौत का था। यहां पर देखिए हमारे पास सिर्फ जो है कि क्या हो रहा है, एक साल में नौ सौ तिरसठ बच्चों की मृत्यु हो रही और इसमें हम कह रहे हैं कि हमने जो है कि अपने तरफ से प्रयास किए। कहीं ना कहीं ये दिखाता है कि हमारे पास जो जनसंख्या है उस जनसंख्या का हम महत्व नहीं समझते हैं, वह क्या है, एक भीड़ के रूप में उसको देख रहे हैं और भीड़ जब खत्म हो गई तो हमने बात खत्म कर दी। यहाँ पर यही थोड़ा सा संवेदनहीनता में क्या होती है, कमी हम लोगों को दिखाई देती है। कुल मिलाकर यह जो था जो है कि काफ़ी दुखद जो है, काफ़ी घटना थी। और इस दुखद घटना में एक चीज़ और आप देख रही है, यह तो हमने था कोटा, आपको जोधपुर में एक जो है कि एसएन मेडिकल कॉलेज है, वहां पर दिसंबर में 146 बच्चों की मृत्यु हुई है। कोटा के में जो मृत्यु हुई है उससे भी ज़्यादा। आप समझिए इस डेटा ने तो आप तक क्या वो पहुंच नहीं बनाई। अब आप इसको बीकानेर में भी स्टूडेंट यहाँ पर इस 100 से ज़्यादा अधिक बच्चों की मृत्यु हो चुकी है और जब बीकानेर में भी 100 से अधिक बच्चों की मृत्यु हो चुकी है तो इस तरह से अगर देखें तो आपको एक ही माह में पूरे राजस्थान में ये संख्या कई हजार में पहुंचती हुई दिखाई देगी और यह बताता है कि बच्चों को हम केयर करने के मामले में भी पीछे। यहाँ पे एक चीज़ और क्लियर कर दूं कि यह सिर्फ राजस्थान की कंडीशन नहीं है, यह यूपी में भी है, यह बिहार में भी है, जो उत्तर भारत के खासकर राज्य है उसमें भी है और जो दक्षिण भारत के राज्य है उसमें भी ये कंडीशन है। अर्थात हमारे यहाँ बच्चों की जो एक साल से कम उम्र के बच्चे हैं उनकी मृत्यु दर ज़्यादा है। देखिए भारत में शिशु मृत्यु दर प्रति 1032 है। शिशु मृत्यु दर का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि जिन बच्चों ने अभी जन्म लिया है, जिनकी उम्र एक साल से कम है, और प्रति हजार हम देखें कि एक हजार बच्चों का जन्म हुआ और जिनकी उम्र एक साल से कम थी उनके कितने बच्चों की मृत्यु हुई, इसी को कहते हैं शिशु मृत्यु। यह देखिए यह क्या है, बत्तीस है, अर्थात एक हजार में से बत्तीस बच्चे क्या होते हैं, एक साल से पहले इस दुनिया से चले जाते हैं। अगर हम विकसित देशों में देखें तो यह आंकड़ा आपको चार से पाँच और मैक्सिमम दस तक दिखाई देगा। हमें यह नहीं देखना है कि हमें जो कि और भी खराब कंडीशन, ऐसा नहीं कि बत्तीस दुनिया में सबसे वर्स्ट कंडीशन है, लेकिन हमें तो क्या करना, अपने देश के उन जो है कि बच्चों को देखना है जो हमारे भविष्य हैं। तो कुल मिलाकर अगर हम वैश्विक रूप से देखें तो ये संख्या क्या है, काफ़ी ज़्यादा दिखाई देती। किसी भी देश में की जो स्वास्थ्य सुविधा का जो स्तर होता है यह दिखाता है कि वहाँ पे बच्चों की जो है कि डेथ रेट कितनी ज़्यादा है। इसके लिए अब स्टूडेंट ये जो शिशु मृत्यु दर है इसके लिए इंग्लिश में एक शब्द होता है I am R, इसको बोलते हैं इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट। ध्यान दीजिए क्या बोलते हैं, इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट, इसको I am R के नाम से जानते हैं। अगर यह I am R किसी देश का ज़्यादा है तो यह बताने का हम प्रयास कर रहे हैं कि वहाँ पे बच्चों के स्वास्थ्य के लिए हमने पर्याप्त सुविधाएं विकसित नहीं की हैं। और किसी देश में अगर सुविधाएं अच्छी होंगी तो ये संख्या अपने आप I am R की कम होती चली जाएगी और I am R जितना कम हो, अगर वो शून्य तक हो जाए तो बड़ी बात है। हालांकि शून्य तक कभी नहीं हो सकता, क्योंकि जिस बच्चे का जन्म होता है वह कई बार कई बीमारियों का शिकार होता है, कई अलग कंडीशन भी होती हैं, लेकिन यह जितना कम होगा उतना ही क्या होता है, अच्छा होता है। भारत में ये जो I am R अभी थर्टी टू है, यह बताता है कि काफी ज्यादा है। अगर हम यूनिसेफ की रिपोर्ट की बात करें तो यहाँ पर हमारे यहाँ प्रतिदिन तेईस सौ पचास बच्चों की स्टूडेंट मृत्यु होती है। ध्यान दीजिए, एक दो बच्चे नहीं है, तेईस सौ पचास बच्चों की मृत्यु प्रतिदिन होती है। अगर हम साल दर साल आंकड़े देखें तो लगभग प्रत्येक साल साढ़े आठ लाख बच्चों की मृत्यु हो जाती है। आप समझ सकते हैं आंकड़ा कितना डरावना है। अगर हम राज्यों के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो इसमें जो सबसे खराब कंडीशन है उन राज्यों में एमपी, उड़ीसा, असम, यूपी, अरुणाचल प्रदेश, राजस्थान में ये कंडीशन दिखाई दी। यहाँ पे जो है कि आईएमआर क्या है, बहुत अच्छा। इन राज्यों में भी अगर हम देखें तो आपको, अगर हम राजस्थान को छोड़ दें तो ये बाकी का जो है कि आईएमआर क्या है, लगभग 40 से के, के करीब है या उससे ज़्यादा है। केवल जो है कि यहाँ पर कंडीशन क्या है, थोड़ा सा राजस्थान में, अगर मतलब इन राज्यों की बात करें, अन्य राज्यों से हम तुलना नहीं करें, इन राज्यों में बात करें तो लगभग थर्टी एट, थर्टी नाइन आपको वहाँ पर दिखाई देगी। और इससे पता चलता है कि यह जो अभी हम बात कर रहे हैं घटना पर, यह राजस्थान की जरूर है, लेकिन ये पूरे भारत की क्या है, तस्वीर है, और इसके वजह से हमें इस पर थोड़ा सा चिंता करने की जरूरत है। अब आइए थोड़ा सा देखिए कि कुछ कारण देखते हैं कि जिनकी वजह से बच्चों की क्या होती, डेथ हो जाती। देखिए ये अदर है, नॉट आइडेंटिफाइड, इसको छोड़ दिए। एक देखिए सडन इन्फेंट डेथ सिंड्रोम, यह जो कि अचानक बच्चों के किसी कारण से मृत्यु हो जाती है, वह एक कारण है। दूसरा है कि जो है कि अदर पेरेंटल कॉज, अर्थात जो कि उनके जन्म के साथ आ रही है, और उसके साथ है जो है कि, आ, जो है कि माल, मालमॉर्फेशन इसको बोलते हैं, और इसका मतलब यह है कि जो उनके पास इम्यून सिस्टम है वह किसी जो वहाँ पर उनको नर्सिंग की गई है उसकी वजह से बहुत अच्छे। डायरिया एक प्रमुख कारण है, इसके साथ साथ जो है कि प्री मैच्योरिटी एक कारण है, इसके साथ निमोनिया एक प्रमुख कारण है, और इनके साथ साथ यह जो कारण है जो कि दिए गए हैं दो कॉज ऑफ डेथ के रूप में, इनको छोड़ दीजिए। हम सिंपली तरीके से देखें, जैसे हमने निमोनिया देखा, डायरिया देखा, हमने उनके कुपोषण की समस्या देखी, अर्थात उनको न्यूट्रिशन पूरा ना मिलना देखा। इसके अलावा अगर हम देखें तो हमारे यहाँ क्या है, जो माताएँ हैं, माताएं क्या हैं, बहुत ज़्यादा शिक्षित नहीं है। जब वो शिक्षित नहीं है तो उनको, उनके पास इमोशन तो है, वो चाहती हैं कि उनके बच्चे को कुछ ना हो, लेकिन कब किस कंडीशन में कौन-कौन से उनके पास विकल्प हैं, कौन-कौन से उनको न्यूट्रिशन किस प्रकार की उनकी डेली रूटीन होनी चाहिए, इसका थोड़ा सा क्या होता है। और दूसरी बात, जो हमारे यहाँ जो मेडिकल फैसिलिटी है, जिसकी इसमें बात नहीं की गई, मेडिकल फैसिलिटी का अभाव काफ़ी ज़्यादा। आप खुद देखिए, आप जिस जिले के हैं, आप उस जिले में कई बार क्या होता है, कुछ गांव ऐसे होते हैं जो 40 से 50 किलोमीटर की दूरी पर होते हैं डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल। चूंकि मैंने बताया कि डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में ही जाकर बच्चों के लिए एक स्पेशल हमने जो है कि व्यवस्था की है, तो जब 40 से 50 किलोमीटर वो भी बीमार बच्चा जिसका इम्यून सिस्टम कमजोर है वह पहुंचेगा, उससे पहले क्या हो जाएगा, वो दुनिया से जा सकता है। इसके कारण क्या है, मेडिकल फैसिलिटी पे हमारे, दूसरा मेडिकल फैसिलिटी जो अगर मान लीजिए हमारे पास है, अस्पताल है, तो जैसा कि मैंने बताया यहाँ पे आपको मेडिसिन नहीं मिलेंगे, यहाँ पे इसको आपको इक्विपमेंट नहीं मिलेंगे, यहाँ पे जो है कि स्टाफ नहीं मिलेगा, यहाँ पर आपको सफाई नहीं मिलेगा, आपको क्लीननेस नहीं मिलेगा, यहाँ पर जो है कि आपको संवेदनशीलता नहीं दिखाई देगी।
होता क्या है, जो प्राइवेट हॉस्पिटल है उनको पैसा मिलना होता है, तो इसके वजह से वो बहुत आपसे प्यार से तरीके को आपको समझने का प्रयास करते हैं, ये सब चीज़ें यहाँ पे नहीं मिलती। तो कहीं ना कहीं हमें यह जो स्ट्रक्चर है इसमें भी थोड़ा सा चेंज करने की ज़रूरत है, तब हम जो हमारी बढ़ती हुई जनसंख्या है और उसमें जो I M R की हमारी जो रेट है उसको हम क्या कर पाएंगे, जो है कि चेंज ला पाएंगे। कुल मिलाकर ये वो कारण थे जिनके वजह से बच्चों की क्या होती है, मृत्यु होती है। तो इसमें इतना ही रखते हैं। आइए हम बात करते हैं अपनी दूसरी खबर। जो हमारी दूसरी खबर है वह है लोन वॉल्फ टेररिस्ट अटैक। आप एक शब्द समझ गए होंगे, टेररिस्ट समझ गए होंगे, अटैक समझ गए होंगे। ये लोन वॉल्फ क्या है इसको थोड़ा सा समझ लीजिए। और है क्या है ये टेररिज्म का एक टाइप्स अब जो है कि विकसित होता दिखा। लोन वोल्फ टेररिस्ट अटैक में क्या होता है कि कोई व्यक्ति है, मान लीजिए मैं अपने ऊपर लेता हूं, हालांकि आतंकवादी जैसा मैं दिखता भी नहीं हूं और बिल्कुल मैं हूं भी नहीं, तो कुल मिलाकर मान लीजिए कि मैं एक व्यक्ति हूं, मुझे कोई बात जो है कि सिस्टम की बुरी लगी, है ना, कोई बात जो है कि मुझे आइडियोलॉजिकल किसी क्षेत्र की बुरी लगी, मान लीजिए मैं कहता हूं कि यहाँ पर इस देश में मेरे लिए किसी जो है कि बहुत दिक्कत है, ऐसी कोई विचारधारा से मैं ग्रसित हो जाता हूँ। या मान लीजिए मैं कुछ ऐसे साहित्य पढ़ लेता हूं जिसमें ये लिखा है कि मैं अगर 10 लोगों को मारूंगा तो मुझे कहाँ ऊपर स्पेशल ट्रीटमेंट मिलेगा, जगह मिलेगी, इसका मैं शिकार हो सकता हूं। हो सकता है कोई व्यक्ति मेरा ब्रेन वॉश कर दे, कोई व्यक्ति आए मेरे पास और मुझसे कहे कि तुम अगर 50 लोगों को 100 लोगों को मारते हो तुमको ऐसा लगेगा, ऐसा फील आएगा, इस तरह से ब्रेन वॉश का जो है कि कोई व्यक्ति कर दिया जाए। तो अगर मैं क्या करूं, किसी मैं ऑर्गेनाइजेशन की मदद नहीं ले रहा हूं, किसी की मैं सहायता नहीं ले रहा हूं, कुछ कोई मुझे जो है कि रेगुलेट नहीं कर रहा है, मुझे कोई जो है कि फंड नहीं दे रहा है, सभी चीज़ों के लिए मैं खुद कहूं कि मैं क्या करता हूं, टेररिस्ट अटैक करता हूं, तो इस प्रकार के टेररिस्ट अटैक को लोन वॉल्फ टेररिस्ट अटैक के रूप में देखा जाता है। फॉर एग्जाम्पल, जो मैंने कारण बताए उन सभी कारणों की वजह से किसी कारण से मैंने सोचा कि मुझे क्या करना है, हमला करना। आप 10 लोग जा रहे थे, मैंने घर से चाकू उठाया, आपके ऊपर जाकर हमला कर दिया, और मेरा संबंध किसी भी दूर दूर तक किसी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन से नहीं है, तो मुझे जब पुलिस कहेगी तो ये कहेगी कि टेररिस्ट तो है, लेकिन ये लोन वोल्फ टेररिस्ट अटैक के रूप में होगा, ना कि किसी ऑर्गेनाइजेशन टेररिस्ट अटैक के रूप में मुझे देखा जाएगा। तो दरअसल है क्या, इस समय ये खबरों में क्यों है? इस समय यह खबरों में इसलिए है कि दरअसल जो लोन वोल्फ टेररिस्ट अटैक है इनकी वजह से जो है कि अब यह इस प्रकार के अटैक्स की प्रवृत्ति बढ़ी है। पहले आप देखते थे संगठन हुआ करते थे, वह जिम्मेदारी लेते थे और वो कहते थे कि हाँ उन्होंने ये घटना को अंजाम दिया। कई बार अब ऐसी घटनाएं होने लगी हैं कि चलता फिरता व्यक्ति भी आतंकवादी बन गया। तो जो इस प्रकार की घटनाएं हैं ये बताता है कि जो हमने टेररिज्म को ख़त्म करने के जो प्रयास किए उसमें हम अभी सफल नहीं हो पाए। हमने क्या किया, संस्थाओं को फोकस किया, उनको ख़त्म करने का प्रयास किया, लेकिन लोन वोल्फ टेररिस्ट अटैक बढ़ते चले जा रहे हैं। आइए, अब मैंने चूंकि आपको समझा दिया लगभग चीज़ें, अब इसी चीज के मिनट्स को आपको मैं समझाता हूँ।
कोई ऐसा आतंकवादी जो किसी आतंकवादी संगठन से संबंधित ना हो या उसका मदद ना ले रहा हो, किसी कोई उसको निर्देश देने वाला ना हो, तो उसको क्या बोलते हैं, लोन वॉल्फ टेररिस्ट के रूप में जानते हैं। होता क्या है कि यह मैंने जैसा कि बताया, किसी विचारधारा, किसी सामग्री, किसी कारण से यह प्रभावित हो सकता है। विश्व में ऐसी कई घटनाएं देखने को मिल रही हैं जहां पर हथियारों के प्रयोग, विशेष समुदायों से संबंध, लोगों की हत्या की संख्या आदि के आधार पर कई घटनाओं को इस श्रेणी में डाल दिया गया। किस श्रेणी में? लोन वॉल्फ जो है कि कैटेगरी में। होगा क्या, आप देखिए, अगर आप किसी जिले प्रशासन से जुड़े हुए हैं और वहां पे मान लीजिए 10 जो है कि आतंकवादी घटनाएं हुई, नहीं होंगी, आप अच्छे प्रशासक बनेंगे, लेकिन फिर भी मान लीजिए वहां पे 10 घटनाएं, तो आप बताएंगे ना कि 10 घटनाओं में से 3 घटनाएं किस प्रकार की थी, 2 घटनाएं किस प्रकार की थी, 1 घटना किस प्रकार की थी, 4 घटनाएं, ताकि आप क्या कर सकें, इन घटनाओं को रोकने का प्रयास कर सकें। तो दरअसल इस समय एक नया जो ट्रेंड चला है कि वह क्या हुआ, किसी देश में जब इस प्रकार की घटनाएं होती हैं तो वहां की एजेंसियां बिना छानबीन किए, अर्थात बिना सही से पड़ताल किए उसको लोन वॉल्फ कैटेगरी में डाल देती हैं। और यह जो इस तरह की कैटेगराइजेशन की जो व्यवस्था की गई है यह काफी खतरनाक है। है कैसे, मैं बताऊं। अभी मैं आपको एक एग्जाम्पल दे रहा हूं और उस एग्जाम्पल में हुआ क्या था। एक व्यक्ति था जो लंदन स्टॉक एक्सचेंज को क्या करना चाहता था, उड़ाना चाहता था। उसने उड़ाने का क्या किया, विचार बनाया और उस पर वो काम कर रहा था, लेकिन वह ऐसा कर पाता उससे पहले ही क्या कर दिया गया, उसको अरेस्ट कर लिया। उसके एवज में उसको 8 साल की क्या की गई, सजा दी गई। जब सजा दी गई फिर 8 साल बाद वो छूटकर बाहर आया। तो हमने उसको क्या किया, उसको काउंसलिंग करवाई अस्पताल में, क्योंकि वहाँ के जो जेल होते हैं उसमें काउंसलिंग वगैरह की व्यवस्था होती है, और उससे कहा गया, उससे उम्मीद की जा रही थी वो अब ऐसा नहीं करेगा। हुआ क्या कि उसने कुछ समय बाद फिर चाकू लिया और कुछ लोगों पर हमला कर दिया और उस तरह से इसको कहा गया कि टेररिस्ट अटैक है। लेकिन उसको क्या किया संस्थाओं ने, लंदन की संस्थाओं ने क्या किया, उसको लोन वॉल्फ कैटेगरी में डाल दिया। लोन वॉल्फ कैटेगरी में डाल देने का मतलब क्या है कि आप यह नहीं समझ पा रहे हैं कि वह व्यक्ति के पीछे कुछ और चीजें थी। जब आप किसी व्यक्ति को ही सब मान ले रहे हैं कि यह व्यक्ति था, इसने किया, मान लीजिए मैंने आतंकवादी हूं, मैंने ऐसी घटना की और आपने सब कुछ मेरे ऊपर छोड़ दिया, तो जब मेरे पीछे की जो चीजें हैं, चाहे वो संस्था हो सकती है, वो कोई जो है कि फंड करने वाला व्यक्ति हो सकता है, कोई मेरा ब्रेन वॉश करने वाला, आप वहां तक तो क्या हुआ नहीं पहुंच पाए। वह व्यक्ति क्या करेगा, मेरे जैसे और व्यक्तियों को क्या कर दिया, खड़ा कर दिया। अर्थात जो अभी इंस्टीट्यूशनल या जो ऑर्गेनाइज तरीके से जो टेररिज्म की घटनाएं हो रही थी, संस्थाएं वहां तक नहीं पहुंच पाती हैं। और इसी की कोई की जो है कि काफी लोग आलोचना कर रहे हैं कि आपने यह जो कैटेगरी बनाया, इस कैटेगरी को लास्ट में आपको रखना चाहिए था कि सबसे पहले आप यह देखते कि आतंकवादी जो घटनाएं हुई वह किस संस्था, किस व्यक्ति, किस समुदाय, किस क्षेत्र के लोगों ने की, और जब फाइनली कोई सुराग नहीं मिलता आप अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट प्रयास कर लेते तब उस कैटेगरी में रखते। और वर्तमान समय में ट्रेंड क्या चल रहा है कि जैसे कोई घटनाएं होती हैं तुरंत हमने चेक किया और जिस प्रकार के हमको लगे उसी को हमने क्या कर दिया, इसके इस श्रेणी में रख दिया। तो दरअसल इस श्रेणी में रखने की वजह से क्या हो रहा है, इस तरह के लोगों को बूस्टअप मिल रहा है, उनको लग रहा है अच्छा मैं अकेला नहीं हूं। जैसे मान लिया मैंने आतंकवादी घटना को अंजाम दिया, मुझे कहा गया मैं लोन वोल्फ टेररिस्ट अटैक का जिम्मेदार हूं, तो मुझे दूसरे जो मेरे जैसे लोग होंगे उनको क्या लगेगा, अच्छा हम भी अकेले क्या कर सकते हैं, ऐसी घटना को अंजाम दे सकते हैं। और इस प्रकार की प्रवृत्तियां क्या होंगी, बढ़ेंगे। कुल मिलाकर आइए इसको जैसा कि मैंने आप बताया उसी चीज को लिखा हुआ पढ़ते हैं। कई बार क्या होता है इस कैटेगराइजेशन का फायदा भी लोगों को मिल जाता है और उससे क्या हो जाता है, जब फायदा मिल जाएगा तो इस तरीके से इस प्रकार की चुनौतियों से निपटना हमारे लिए काफ़ी मुश्किल हो जाता है। पिछले साल यूके में एक और यूएसए में दो ऐसी घटनाएं हुई और इससे हमें सीख लेने की जरूरत है कि अब हमें यह गलती दोहराने की जरूरत नहीं। यूके में एक पुल पर एक चाकू से हमला करने का एक प्रयास आया और इसमें जो है कि इसको क्या किया गया, लोन लोन वुल्फ श्रेणी में डाल दिया गया। जबकि मैंने जैसा कि बताया कि इसमें क्या था, एक व्यक्ति था और वो लंदन स्टॉक एक्सचेंज को उड़ाना चाहता था और उसको क्या आठ वर्ष की वो सजा काट कर आया था। अगर हमें पता रहता कि हम क्या करें, इस व्यक्ति पर हमें नजर रखनी है, तो शायद यह ऐसा कुछ नहीं कर पाता। क्योंकि हमने कहा कि ये लोन वोल्फ था, अब शायद कुछ नहीं करेगा, और उसने फिर से क्या कर दिया, हमला कर दिया। इस घटना का जो आरोपी था वह था उस्मान खान। यह एक कट्टर उपदेशक भी था और इसके वजह से कहा गया कि दरअसल यहाँ की एजेंसियों ने सही से काम नहीं किए। इसी प्रकार का एक अटैक यूएसए के पर्ल हार्बर हिकेम कैंप में हुआ। दूसरा जो घटना हुई थी वह कहाँ पे हुई थी आपके, दूसरा जो पेंसाकोला नवर एयर स्टेशन है वहाँ पर भी ऐसी एक घटना हुई थी। और इसमें हुआ क्या था कि इन दो घटनाओं में भी किसी व्यक्ति ने अपने जो अकेले जो है कि क्या किया, अंजाम दिया। जैसे जो यहाँ पे घटना हुई थी, इस घटना को अंजाम दिया मोहम्मद अल शरमानी ने, और इस जो इसने जो अंजाम दिया इसको इसके विषय में कहा यह जाता है कि काफ़ी लिबरल था। इसके परिवार के लोगों ने बताया कभी भी इसके अंदर कट्टरता नहीं थी। लेकिन वह क्या था, यूएसए में जो मुस्लिमों के प्रति जो नीति अपनाई जा रही थी उसके वजह से क्या था, वो काफ़ी दुखी था, चिंतित था और उसने इस प्रकार की घटना को अंजाम दिया। तो समीक्षक ये कहते हैं कि जो इस प्रकार की घटना हुई वह चूंकि वह व्यक्ति से सिर्फ दुखी था, उसने ऐसा किया, इसको आप इस श्रेणी में रख दो वह तो ठीक है, लेकिन जो आपने लंदन की घटना रखी और जो पर्ल हार्बर की एक घटना रखी वह बिल्कुल भी इस रूप में नहीं थी। वहां पे क्या था कि एक ट्रेनिंग जो है कि पायलट की ट्रेनिंग करने वाला व्यक्ति था, उसने उस घटना को अंजाम दिया था और वो लोग कहते हैं कि उसके पीछे वो सिर्फ व्यक्ति नहीं था, दरअसल उनका प्लान कुछ बड़ा था। तो कुल मिलाकर हमें यहाँ पे जो यूज करना एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वह तो है लोन वॉल्फ क्या होता है, कैसे टेररिज्म को बढ़ावा दे सकता है, किस प्रकार की इसकी चुनौतियां हो रही, यह प्रश्न आएगा इससे। लेकिन उसके साथ साथ यह हमें समझना है कि ये लोन वॉल्फ अलग कुछ भी नहीं है, ये टेररिज्म का क्या है, एक टाइप्स। अगर हम थोड़ा सा आंकड़ों पर नजर डालें स्टूडेंट तो आपको पता चलेगा कि यह नंबर ऑफ इंसिडेंट्स हैं, बर्थ लिखे हुए हैं, डेथ लिखी हुई है और इंजरीज लिखी हुई है, अर्थात किससे कितनी मृत्यु। अगर हम जो है कि अगर इससे जो है कि देखें डेथ कितनी हुई तो 2018 में 22,980 लोगों की, और इधर देख रहे हैं संख्या कितनी काफ़ी आपको ज़्यादा दिखाई देगी। इससे यह पता चलता है इससे यह पता चलता है कि जो हमने आतंकवाद से निपटने के लिए जो हमने अभी तक प्रक्रियाएं अपनाई, जो संरचना अपनाई, वह पूरी तरह से जो है कि सुरक्षित नहीं है। उसमें कई लूप होल हैं, उन्हें हमें सोचने की जरूर, थोड़ा सा उस पर ज़रूरत है। अब देखिए थोड़ा सा जो है कि क्या है और जो है कि आ, कुछ टाइप्स और आप देख लीजिए जो आपके स्क्रीन पर लिखे हुए हैं। जैसे मान लीजिए एक है state sponsor terrorism which consist of terrorist act on state और और गवर्नमेंट। जैसे हम कहते हैं कि पाकिस्तान क्या करता है, हमारे ऊपर टेररिस्ट अटैक करवाता है, वो किस में आएगा, इसमें। एक होता है रिलीजियस। रिलीजियस का मतलब कि कोई आ, समूह है, कोई धर्म के लोग हैं, वह मान लें कि उनके ऊपर हमला हो रहा है और वह इस प्रकार की एक्टिविटी को अंजाम देना। एक है terrorist and the left and right. ये क्या होते हैं कि दरअसल ये क्या होते हैं कि जो पॉलिटिकल आइडियोलॉजी, आपने देखते हैं ना कि वामपंथी दक्षिणपंथी, तो क्या होता है कई बार यह होता है कि जो सरकारें होती हैं, मान लीजिए वहाँ वामपंथियों की सरकार है और वह क्या करें, उनको जो वहाँ पे दक्षिणपंथी हैं उनको लग रहा हो कि अब हमको दबाने का प्रयास किया जा रहा है, तो इस प्रकार की हमला करें। और ऐसा नहीं है कि पूरे विश्व में इस प्रकार की घटनाएं होती भी हैं। एक घटना होता है क्रिमिनल टेररिज्म, जो कि क्या किया जाता है कि जो क्राइम जो है कि जो प्रॉफिट है, जैसे आपने देखा होगा कई बार क्या होता है मूवी वगैरह में देखिए, अब खासकर मुंबई को लेकर जो बनती हैं उसमें क्या होता है कि जो है कि अपनी क्राइम को इसलिए बढ़ाया जाता है जिससे उनको फ़ायदा हो सके, लोगों के अंदर डर बैठे, बड़े-बड़े जो है कि ग्रुप्स होते हैं या क्या करते हैं पैसे लेते हैं, सुपारी लेते हैं, दहशत का माहौल बनाते हैं, तो एक क्रिमिनल टेररिज्म। एक होता है dissent terrorism, which are terrorist group which have rebel against their government, जो कि अपने जो कि सरकार से संतुष्ट नहीं है और उसके खिलाफ क्या करते हैं, विरोध करना चाहते हैं, विद्रोह करना चाहते हैं और विद्रोह करके सत्ता परिवर्तन या करना चाहते हैं या उनका जो कुछ भी लक्ष्य होता है। तो ये ये जितने भी आपको प्रकार हैं ये सभी आप क्या करिएगा याद रख लीजिएगा, ये आपके पास PDF मिल जा रहा है। एक चीज़ और स्टूडेंट, PDF जो है सामान्यतः होता क्या है कि जो वीडियो डाली जाती है 1 से 2 घंटे के अंदर उसको आपको प्रोवाइड करवा दिया जाता है। थोड़ा सा मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आप तुरंत PDF चाह रहे हैं, अगर कई बार नहीं मिल पा रहा है तो 2 घंटे बाद सिर्फ आप वीडियो मत देखिएगा, आप डिस्क्रिप्शन पे आकर एक बार जो है कि देख लिया करिए, आपको PDF मिल जाती है। स्टूडेंट, तो यह था आज के प्रमुख खबरें, फिर बात करते हैं कल। Thank you so much.